हेलो फ्रेंड्स, Wagle ki Duniya में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आपने पहले के एपिसोड में देखा, यानी कि कल के एपिसोड में, कि पंटर को यानी कि हर्षद को कबूतर बनाने के बाद दक्षेश यानी कि जोशीपुरा काफी परेशान है और सबके सब उस पर इल्जाम लगा रहे हैं कि उसने किडनैप करवा दिया है हर्षद का। ये इल्जाम ज्योति जी, विद्युत और गुनगुन के साथ साथ वंदना जी भी लगा रही हैं, यानी कि जो लोग भी जान रहे हैं सारा इल्जाम जोशीपुरा पे ही लगा रहे हैं। लेकिन तभी यामिनी जी आती हैं और कहती हैं कि आप लोग इनके पास पान मसाला का डिब्बा देख के ये सोच रहे हैं कि इन्होंने हर्षद भाई का किडनैप करवाया है, तो ऐसी बात नहीं है। दरअसल ये हर्षद भाई को बहुत याद कर रहे थे, तो इसलिए उनकी प्रिय चीज पान मसाला को लाके अपने पास रखा। अब इस बात को भी ज्योति जी झूठ ठहराती हैं, कहती हैं कि नहीं, ये सारी बातें नहीं है, इन्होंने मेरे पति को किडनैप किया है और इनको कहीं से भी मेरे पति को लाना होगा। तभी यहाँ पे तिवारी आता है, वॉचमैन तिवारी आता है और वो कहता है वंदना जी से, हालांकि वंदना जी नाराज हो गई हैं कि एक एक करके लोग क्यों आ रहे हैं, तो वो तिवारी से कहती है कि अब आपको क्या कहना है, अब आप क्यों आए। तो तिवारी कहता है कि मैडम मुझे भी ये बताना है कि ये जो दक्कू भाई है ना, उन्होंने ही, अ, हर्षद भाई को, अ, किडनैप किया है, कहीं गायब कर दिया है। अब सबके सब जिस तरीके से जोशीपुरा पे यानी कि दक्कू भाई पे इल्जाम लगा रहे हैं, शर्म से उनकी हालत खराब है और वो बार-बार सोच रहे हैं कि मैं इन्हें कैसे बोलूं कि मैंने हर्षद को किडनैप नहीं किया है, बल्कि वो मेरी जादूगरी से कबूतर बन गया है और अब वो कबूतर से वापस हर्षद नहीं बना पा रहे हैं। लेकिन वो बोल नहीं पा रहे हैं और सब तरफ से बस इल्जाम लग रहा है। तो ज्योति जी कहती हैं कि अब तो आपको मैं पुलिस के हवाले करके रहूंगी। और तभी यहाँ पर पुलिस की एंट्री होती है और वो पूछते हैं पुलिस कि आप है जोशीपुरा, तो मैं आपको गिरफ्तार करने आया हूँ क्योंकि आपने कहीं ना कहीं हर्षद जी का किडनैप करवा दिया है, आखिर वो कहाँ गए हैं जो मिल नहीं रहे हैं। तो विद्युत कहता है कि हाँ अंकल, इन्हें पकड़ लीजिए, इन्होंने मेरे पापा को किडनैप कर लिया है। अब जोशीपुरा की जो हालत है वो देखने लायक है। वो बार-बार सफाई में कह रहा है कि मैंने किडनैप नहीं किया है, लेकिन चारों तरफ से बस एक ही इल्जाम उस पर लग रहा है कि नहीं, तुमने किडनैप नहीं किया है, तो फिर बताओ कि आखिर हर्षद कहाँ है। तो यहाँ पे जोशीपुरा अपनी बातें खोलता है कि मैं वो अक्षय लक्ष्मण से कुछ जादू सीख रहा था और उस जादू के क्रम में मैंने एक मंत्र पढ़ के हर्षद को आदमी से कबूतर बना दिया। मैंने उसे आदमी से कबूतर तो बना दिया, लेकिन जब मैं वापस उस मंत्र को पढ़ के उसे हर्षद बनाने की कोशिश कर रहा हूँ तो वो हर्षद नहीं बन रहा है। तो इस पे सभी लोग कहते हैं कि आप झूठ बोल रहे हैं और ये बातें बनाना छोड़िए, मुझे बताइए कि कहाँ है तो इस पे सबको हँसी आती है। जोशीपुरा को देख के ज्योति जी को तो बहुत हँसी आती है कि कैसे ये कबूतर बनाने की बात कर रहे हैं। तो इसमें जोशीपुरा कहता है कि ज्योति भाभी आप हंसिए मत, मैं सच कह रहा हूँ। लेकिन उसकी बात मानने को कोई तैयार नहीं है, सब केवल हंस रहे हैं। तो इस पर पुलिस कहता है कि नहीं, मैं आपको लेके चलूँगा, आपने हर्षद भाई का यानी कि हर्षद जी का किडनैप किया है। तो जोशीपुरा कहता है कि ठीक है, मुझे ले चलिएगा, लेकिन मुझे एक बार फिर से कोशिश करने दीजिए, हो सकता है कि इस बार मैं पंटर को वापस हर्षद बना दूँ, यानी कि कबूतर से आदमी बना दूँ। तो पुलिस कहती है कि मैं तुम्हारी इस मनगढ़ंत बातों में नहीं आने वाला हूँ, लेकिन जोशीपुरा कहता है कि एक बार तो आपको मुझे मौका देना ही पड़ेगा। और उसके बाद सभी लिफ्ट के पास आते हैं, जोशीपुरा के साथ पुलिस भी आती है और जोशीपुरा जो है ज़ोर ज़ोर से कहता है, पंटर आजा आजा, पंटर आ आ आ। बार बार वो आ आ आ करता है, लेकिन लिफ्ट के अंदर से कोई नहीं आता है। अब सब पीछे खड़े उसका मज़ाक उड़ा रहे हैं। तो वो कहता है कि मेरा मज़ाक मत उड़ाओ, मुझसे ये भूल हुई है, मैं मानता हूँ, लेकिन मैंने उसका किडनैप नहीं किया है। तभी उसकी नज़र हर्षद पे जाती है। हर्षद जो है वो अपना कैप उतारता है तो देख के हैरान रह जाता है दक्कू यानी कि जोशीपुरा कि अरे ये तो हर्षद है। उसके बाद जो होता है वहाँ पे मत पूछिए, यानी कि दक्कू की तो जान में जान आ जाती है, यानी कि आता है कि सबने मिलकर मुझे बेवकूफ़ बनाया है और सभी लोगों को जोशीपुरा जी पे इतनी हँसी आती है कि उनकी हँसी ही नहीं रुकती है, खासकर हर्षद तो और हंस रहा है। यहाँ पे जोशीपुरा जो है वो जानना चाहता है कि आखिर उसके साथ सबने ये झूठ का तो वहाँ पे तब तक अक्षय लक्ष्मण जी भी आ चुके हैं। तो अक्षय लक्ष्मण को भी देख के दक्कू को काफ़ी आश्चर्य होता है। तो वो पूछता है कि आखिर तुम लोगों ने मेरे साथ ये झूठ का खेल खेला क्यों, मुझे बुद्धू क्यों बनाया? तो वंदना जी कहती हैं कि दरअसल आपने जो मेरे लिए बिल्डिंग में आर्टिफिशियल कंपलसरी कर दिया था और जिसके कारण कि किसी को भी आप आने जाने में मुश्किल पैदा कर रहे थे, इससे सोसाइटी वाले काफ़ी परेशान थे, तो आपके लिए ये नाटक खेला गया। तो इस पर जोशीपुरा जी कहते हैं कि मुझसे ये जो आप लोगों ने मुझको सबक सिखाने के लिए जो नाटक खेला और मैं इतना परेशान हुआ, तो क्या ये मेरे साथ नाइंसाफ़ी नहीं है? तो इस पे सबको फिर से एक बार हँसी आती है और कहते हैं कि आपने आपने जो हम लोगों को कर रहे थे, आप इस तरह से रोक टोक, किसी को आने नहीं देना, जाने नहीं देना, सौ बार चेक करना तो आप सोचिए कि उससे लोगों को कितनी परेशानी हुई होगी। तो इस पर जोशी पूरा कहता है हाँ वो तो ठीक है, पर यामिनी भाभी कहती हैं कि काश आप लोगों ने मुझे शामिल कर लिया होता, अगर आप लोगों को दक्कू को सबक सिखाना था तो। तो इस पर वंदना कहती है कि आपको हम कैसे शामिल करते, क्योंकि आपके पेट में तो कोई बात जल्दी रहती नहीं है ना भाभी। अब आगे के सीन में श्रीनिवास जी और राधिका जी जैसे ही घर के अंदर घुसते हैं तो देखते हैं कि मनोज खाने का टेबल ठीक कर रहा है, प्लेट वगैरह पोंछ रहा है। तो उन दोनों को काफ़ी ताज्जुब होता है कि उनका बेटा में अपनी पत्नी को हेल्प कर रहा है। ये देख के श्रीनिवास जी और राधिका जी को काफ़ी अच्छा लगता है। तो वो मनोज को बोलते हैं इसके लिए तो वो कहता है कि हाँ क्या हुआ? विद्या खाना बना रही थी तो मैंने प्लेट सजा दिया। तो इसमें राधिका जी कहती हैं अच्छा किया, लेकिन तेरी अत्या ने तुम दोनों के लिए पूरन पोली भेजा है और ये लो पूरन पोली बहुत प्यार से उसने भेजा है तेरी बुआ ने, तो इसे भी खा लेना। उसके बाद श्रीनिवास जी बोलते हैं कि क्या आज तू जाएगा कॉफ़ी मशीन बेचने? तो मनोज कहता है कि हाँ जाऊँगा, विद्या ने कुछ नया आइडिया दिया है। तो अब ये विद्या का नया आइडिया क्या है, ये हम लोग आगे के एपिसोड में देखेंगे। फ़िलहाल तो राधिका जी और श्रीनिवास जी अपने बड़े बेटे बहू को इस तरह से मिलजुल कर रहते हुए देखकर काफ़ी खुश हैं। तो अब आगे जो सीन दिखाया जा रहा है वो है उसमें राजेश कुछ पैसों को लेके चिंता में है और कुछ हिसाब किताब कर रहा है। तभी वंदना बताती है कि राजेश बाबू मुझे बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है। तो राजेश वागले पूछते हैं किस चीज़ का? तो वो बोलती है कि तुम्हें मालूम है ना कि मैंने फिर से कैटरिंग का काम शुरू किया है, तो उसमें एक बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है और इसमें विवान मेरी मदद कर रहा है। उसने काफ़ी सारे मुझे कैटरिंग से रिलेटेड आइडियाज़ दिए हैं। तो इस पर राजेश वागले कहते हैं तो तुम ये कहना चाहती हो कि विवान अब धीरे धीरे समझदार हो रहा है, मैच्योर हो रहा है। तो वंदना कहती है अब आप धीरे धीरे विवान को पसंद करना सीख लीजिए, क्योंकि आपकी बेटी उसे उस तरीके से पसंद करती है। तो इस पे राजेश वागले कहते हैं कि वो ऐसा क्यों कर रही है मुझे मालूम नहीं, तो क्योंकि तुम भी तो जानती हो ना कि अभी अभी उसका अमिता से ब्रेकअप हुआ है और अमिता सखी की दोस्त है। अगर मान लो आगे जाके तो इतना ही बीच में वंदना कहती है कि आज के बच्चे काफ़ी समझदार होते हैं। तो इस पे राजेश वागले कहते हैं कि ये कहीं रिवॉन्ड लव ना हो, यानी कि वन साइडेड लव ना हो। तो इस पे वंदना कहती है कि हो सकता है, लेकिन रिवॉन्ड लव तो तुमने भी किया था। तुम्हें याद है कि तुम भी तो मथुरा जोशी के प्यार में पड़े थे और जब वो नहीं मिली तब मैं तुम्हारी ज़िंदगी में आई थी। तो फिर आज सखी और विवान के बीच ऐसा कुछ होता है तो क्या गलत है? उसके बाद राजेश वागले चुप हो जाते हैं। फिर आगे वंदना बोलती है कि मेरा कीमो होना है, अब पता नहीं आगे क्या होगा, मुझे मालूम नहीं। मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे बालों में आज आखिरी बार गजरा लगाओ, क्योंकि कल मुझे हॉस्पिटल जाना है, तुम्हें याद है ना? तो राजेश वागले कहते हैं हाँ याद है। उसके बाद वंदना जो है वो गजरा देती है और राजेश वागले बहुत प्रेम से वंदना के बालों में गजरा लगाते हैं और दोनों ही सेंटिमेंटल हो गए हैं, क्योंकि कीमो के बाद हो सकता है कि काफ़ी बाल हट जाए वंदना जी का, क्योंकि कीमो के बाद ऐसा होता है कि बाल नहीं रहता है और इसका डर उन्हें भी है। कमरे में आता है तो देखता है कि मम्मी डैडी अभी तक ना चाय पिए ना कॉफ़ी पिए, सब कुछ वैसा ही पड़ा हुआ है। तो वो पूछता है कि आप लोगों ने अभी तक चाय कॉफ़ी क्यों नहीं लिया? तो उस पर सखी बोलती है कि दरअसल मम्मी का अभी ब्लड टेस्ट होना है। तो अदर पूछता है कि ब्लड टेस्ट क्यों होना है? तो राजेश वागले बताते हैं कि वो कीमो से पहले ये ज़रूरी होता है। तो अदर पूछता है क्यों होता है? तो ज़रूरी होता है क्योंकि वो सारे टेस्ट जब करेक्ट रहते हैं ना, तभी कीमो होता है। और उसके बाद ब्लड टेस्ट के लिए कुछ और बागले समझाते हैं और तब तक ब्लड टेस्ट लेने, करने वाला आ जाता है। और वो जब खून निकाल रहा होता है सिरिंज से तो राजेश वागले बिल्कुल वंदना का हाथ थाम के अजीब सा चेहरा बनाता रहा है। तो वंदना कहती है कि तुम कब तक इन सब चीज़ों से इतना डरोगे? खून मेरा निकाला जा रहा है और डर रहे हो तुम। तुम्हें तो ये सोचना चाहिए राजेश बाबू कि मैं हॉस्पिटल से इतना बड़ा ऑपरेशन करवा के आ गई हूँ, तो अब ये थोड़ा मोड़ा खून देना कौन सी बड़ी बात है? तो इस पे राजेश वागले कहते हैं कि मेरे लिए तो है, अब तुम्हारे लिए हो या ना हो। अब आगे स्कूल का सीन दिखाया जा रहा है। स्कूल में विद्युत और अधर देखते हैं कि ज्योति के साथ मिसेस चोपड़ा जो हैं वो अच्छे से बात नहीं कर रही हैं, डांट के बात कर रही हैं। तो दोनों ही बच्चों को ये अच्छा नहीं लगता है। तो वो ज्योति से पूछते हैं कि क्या हुआ आंटी, ऐसे वो क्यों बात कर रही थी? वो बताती हैं अंग्रेज़ी में अटक अटक के कुछ गलत स्पेलिंग के साथ बोलती हैं, जिसको कि अदर और विद्युत करेक्ट करते हैं। और वो कहते हैं कि हम चोपड़ा आंटी से बात करेंगे, हम प्रिंसिपल से बात करेंगे तो वो बोलती हैं, ज्योति जी, कि तुम दोनों बच्चों सीधा स्कूल में जाओ, जो भी है वो मैं देख लूँगी। अब आगे राजेश वागले जी और वंदना जी क्या बातें कर रहे हैं, सो राजेश वागले चाहते हैं कि हॉस्पिटल में कीमो के लिए जब जाया जाए तो वो डबल रूम ले, लेकिन वंदना चाहती हैं कि सिंगल रूम लिया जाए।
वो ऐसा है कि
तो अब आगे ये जो है वंदना जी जैसा चाहती हैं, राजेश वागले को वैसा ही करना पड़ता है। तो अब आगे हॉस्पिटल में वो आते हैं, यानी कि ये लोग चारों लोग आते हैं तो अदर जो है वो हॉस्पिटल में जो दूसरे साइड बेड है, वहाँ बैठता है तो उसे काफ़ी अच्छा लगता है। उसे लगता है कि आराम से मम्मी के साथ बात करूँगा, तभी उस बेड की पेशेंट जो है उनका पोता वहाँ पे आता है और वो कहता है कि हटो, यहाँ पे मुझे बैठना है और वो कुछ मोबाइल से फ़ोटो खींचता है। तो वंदना जी पूछती हैं कि कौन यहाँ पे एडमिट है? तो वो बोलता है, वो बच्चा कि मेरी दादी मेरी दादी यहाँ पे पेशेंट है और वो अभी आने वाली हैं। तब तक उस बच्चे की दादी की भी एंट्री होती है। हालाँकि वो बच्चा जो है, उससे मिलकर वंदना को काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि वो बच्चा काफ़ी स्मार्ट है और तब तक उस बच्चे के पापा और दादी आ चुके हैं। तो वो भी बताती हैं कि वो भी कैंसर पेशेंट है और उनका भी केमो वगैरह हुआ है। इस तरह की बातें होती है। दोनों ही फैमिली जो है, एक दूसरे को परिचय देते हैं और उनसे मिलकर वंदना जी को भी काफ़ी अच्छा लगता है कि उनके जो रूम में पेशेंट हैं वो काफ़ी हंसमुख हैं और इस तरह से दोनों के बीच में परिचय होता है। इधर राजेश वागले जब काउंटर पे कार्ड से पेमेंट करने जाते हैं तो उनका कार्ड डिक्लाइन हो जाता है। यानी कि कार्ड काम नहीं करता है और उसके माध्यम से वो पैसे नहीं भर पाते हैं। उसके बाद वो फ़ोन करते हैं जहाँ से उन्होंने उस कार्ड के ऊपर लोन लिया था तो उनको पता चलता है कि कार्ड तो सही मायने में डिक्लाइन हो गया है। तो वो कुछ प्रोसेस बताते हैं बताते हैं कि किस तरह से आपने ईएमआई भरा, किस तरह से कैसे कैसे टर्म एंड कंडीशन में ये सब चीज़ था। तो आपका कार्ड तो डिक्लाइन हो गया, ये बात बोल दी जाती है, जिसके कारण कि राजेश वागले काफ़ी टेंशन में आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की कहानी बस यहीं तक थी। अब आगे की कहानी में, यानी कि सोमवार को, मंडे को ये दिखाया जाएगा कि किस तरह से राजेश वागले हॉस्पिटल का पेमेंट करेंगे, कैटरिंग का काम कैसे वंदना जी शुरू करेंगी, और भी कई ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो दिखाए जाएँगे आगे के एपिसोड में। तो मेरे साथ बने रहिए इस सीरियल के लिए, इस सीरियल की कहानी के लिए। आज के लिए बस इतना ही। Bye bye friends.